ये क्वेश्चन है और इसमें हमें एरर फाइंड करनी है। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है, in the back side of our house we have a rock garden. In the back side of our house, हमारे घर के बैक साइड में, हमारे घर के पिछले भाग में we have a rock garden, हमारे पास एक rock garden है। अगर हम पार्ट सी की बात करें तो यहाँ पर जो सहायक क्रिया हैव लगी है ये सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लगी है, तो सब्जेक्ट प्लूरल है तो सहायक क्रिया भी प्लूरल है, तो यहाँ पर कोई भी एरर नहीं दिख रही है। और यहाँ पर rock garden के साथ ए लगा है, आर्टिकल भी सही लगा है। In the back side of our house, of our house ये भी बिल्कुल सही है। तो बात आती है पार्ट ए में, इन the back side, आपको पता होना चाहिए। अगर मैं बात करूं बैक, बी एस सी के, बैक का मतलब क्या होता है? बैक का मतलब होता है rear side, rear side. Back का मतलब ही होता है रियर साइड। जब बैक का मतलब रियर साइड होता है तो यहाँ पर साइड लगाने का क्या मतलब है? कोई मतलब नहीं है। इसका मतलब जो ये साइड लगाया है ये है सुपरफ्लुअस। यहाँ पर जो साइड का यूज किया गया है ये साइड का यूज सुपरफ्लुअस है, मतलब इसको एक्स्ट्रा जोड़ दिया गया है, यहाँ पर साइड की कोई ज़रूरत नहीं है। बैक का मतलब ही होता है रियर साइड, मतलब पिछला भाग। तो यहाँ पर सेंटेंस हो जाएगा in the back, in the back of our house we have a rock garden. हमारे घर के बैक में, मतलब हमारे घर के रियर साइड में, हमारे घर के पिछले भाग में हमारे पास एक rock garden, garden है। यहाँ पर साइड को हटा दिया जाएगा क्योंकि ये सुपरफ्लुअस है। Please like the video and don't forget to join AngloTube Telegram channel. Link is given in the description.